यह देखें गाइज यह सामने वाली आपकी जो रोड है वह अपना इक्स्टिमेटर वाइट रोड है यह सामने जो रोड है लोकेशन बता जाते हैं डियल एफ एंकलेव की कहां पर एक्जक्ट इस सामने आप देखेंगे यह हयातपूर की तरफ से आ रहा है अपने अगर इस सामने बड़ी सी बिल्डिंग दिख रही है आपको यह और इस 89 मार् कोहुए और जय पीछे जे रोड जाती है डियक्त फॉड़ य reports करते है अश्रेव बड़्टीव कि तरफ जाती है आडरेक्शन आमरा खतर निकल जाती है और यह सैक्टर शीं की तरफ जारी है माने सर बेन करेंगे तो सैक्टर यह आपे लगता है यह GMS Crosswalk है, अगर हम वापिस बात करते हैं, यह फ्लोर्स हैं, थोड़ा एरियल व्यू करके दिखाते हैं आपको, फ्रेंट से, पीछे ओनम के कुछ फ्लोर्स हैं, यह देखिए, यह DLF के फ्लोर्स हैं, 27 एकर्स की लैंड है, DLF की, काफी आगे तक है, सामने अगर हम बात कर हैं, तो इन्होंने कुछ प्लोर्स भी इसके अंदर सेल की हैं, यह construction update है, यहां अभी crane लगी है सामने, थोड़ा फ्रेंट से चल के दिखाते हैं आपको, यह देखिए, यह construction update है, यह देखिए, प्लोर्स भी इसमें सेल के थे, DLF ने, 91-92 सेक्टर के अंदर भी इन्होंने काफी अच्छा काम किया था, DLF ने, यह वाली लैंड काफी अच्छी है, उसके अंदर revenue road आ जाती है, यह देखिए, यह update अफ्लोर्स, काफी टाइम लगेगा भी तुछ पर, DLF काफी अच्छा से, काम करके देते, complete करके, और रहर बहीं, काम का तुछिए, यह देखिए, व Sophia Bryce लेए, यह देखिए काम चल रहा viens लोई राईस में आफ़ी अच्छा काम किया है उमर पर टीम में पूरी जो लोईराइस के लिए काम कर रही है सेक्टर 59 में जो आहा है प्रोजेक्ट उस पर भी इस पर भी काफी अच्छा काम के दमने तो इस पर काफी अच्छा प्रीशेशन लोगों ने उठा लिया है एक 35 में सेल होई थी यह चीजें कहीं न कहीं जा कि अगर हम बात करें आज की डिट में एक 8090 के आसपस विच चानवे के पास लोकेशन के साफ से मिल जाता है कि हाक आजआ आ gel adesso कि असपस मार्किटन स्कूल भी और स्पेटल अरप स्कूल आज दixel स्कूल लोकेशन काफी अच्छी मार्कट कर आए आप आसपास काफिए अब इरिया है कि यह देखिए को यहां प्लाइन कर रहा है तो बताइए का असपास के एरिये में बाकी अमरे पस काफी अच्छे उप्शन आ रहे हैं किसी को चाहिए तो काइने लेट इस नो